हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है anime की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम एक अश्लील सीन को देखते हैं जहां पर सिस्टिन अजीब अजीब आवाजें निकाल रही थी और ग्लेन पीछे से कह रहा था कि तुम अभी एक जवान लड़की हो और बिना प्रैक्टिस के भी तुमने काफी अच्छा किया है। लेकिन अगले ही पल हम देखते हैं कि वो दोनों ना दरअसल ट्रेनिंग कर रहे थे। ये तो बस anime वाले चेक कर रहे थे कि किन किन लोगों की सोच बहुत गंदी है। <laughs> भगवान का नाम लो रे, चित्त साफ होगा। इसके बाद जब वो दोनों ट्रेनिंग खत्म करते हैं तो सिस्टिन कहती है कि जब आपने मुझे ट्रेनिंग के लिए बुलाया था तो मुझे लगा कि शायद कोई न्यू मैजिक स्पेल सीखने को मिलेगा, लेकिन ये तो हम फिजिकल फाइटिंग की ट्रेनिंग कर रहे हैं, क्यों? जिस पर ग्लेन कहता है कि फिजिकल फाइटिंग करने से तुम्हारे सेंसेस और तेज बनते हैं, जिससे कि तुम्हें मैजिक में कब अटैक करना है और कब डिफेंस करना है इसका पता लगता है। और एक दिन जब तुम उस लायक बन जाओगी तब मैं तुम्हें मिलिट्री मैजिक भी सिखाऊंगा, क्योंकि अगर तुम रूमिया को प्रोटेक्ट करना चाहती हो तो तुम्हें इसकी जरूरत है। ये सुनकर सिस्टिन भी कहती है कि हाँ प्लीज मुझे ऐसे ही ट्रेन करते रहना। तो वहीं अगले सीन में ग्लेन रूमिया और सिस्टिन के आने का इंतजार कर रहा था ताकि वो रूमिया को किसी खतरे से बचा सके। आगे रूमिया और सिस्टिन भी वहां पहुंच जाते हैं और वो लोग स्कूल के लिए निकलने ही वाले थे कि तभी अचानक से पीछे से रियल ग्लेन के ऊपर अटैक कर देती है, जिससे ग्लेन एकदम बाल बाल बचता है भाई। और अब ये देखकर वो रियल पर चिल्लाते हुए कहता है कि नहीं तुम्हारा क्या दिमाग विमाग खराब हो गया है क्या, नहीं तुम्हारा दिमाग क्या थोड़ा सटिया गया क्या कि बार बार तुम मुझ पर अटैक क्यों करती रहती हो। जिस पर रियल कहती है कि मैं तो तुम्हें ग्रीट कर रही थी, ऐसे कोई ग्रीट करता है ऐसे कुटम कुटाई करके। उसी वक्त रोमिया और सिस्टिन की नजर उसके यूनिफॉर्म पर जाती है, क्योंकि उसने ना स्कूल का यूनिफॉर्म पहन रखा था। और ये देखकर ग्लेन समझ जाता है और कहता है कि इंपीरियल गवर्नमेंट ने रूमिया के लिए एक गार्ड को स्टूडेंट बनाकर भेजने का डिसाइड किया था, लेकिन मैंने नहीं सोचा था कि वो रियल होगी। लेकिन तभी रियल कहती है कि मैं तो ग्लेन को प्रोटेक्ट करूंगी, जिस पर ग्लेन चिल्लाते हुए कहता है कि तुम्हारा काम रूमिया को प्रोटेक्ट करना है गधेड़ी, मुझे नहीं। मगर रियल तो कुछ सुनती नहीं है, वो तो बार बार ग्लेन को ही प्रोटेक्ट करने की बात करती है, जिससे फिर तंग आकर ग्लेन उसका सर पकड़कर हवा में उठा देता है, तेरी की तो। इसके बाद रियल जब क्लासरूम में जाती है तो सारे लड़कों के साथ लड़कियां भी उसकी क्यूटनेस पर फिदा हो जाती हैं। आगे ग्लेन के कहने पर वो अपना इंट्रोडक्शन देती है और कहती है कि मैं फ्यूचर में इंपीरियल आर्मी में शामिल होना चाहती हूँ और मैं यहाँ पर इटेरिया से मैजिक पढ़ने के लिए आई हूँ। अब यह सुनकर क्लास की एक लड़की पूछती है कि अगर तुम इटेरिया से इतनी दूर आई हो तो क्या तुम यहाँ पर अकेली आई हो? जिस पर रियल कह रही थी कि नहीं, मेरे एक बड़े भैया।
और तभी ग्लेन उसको चुप कर देता है, जिसके बाद ग्लेन सबसे कहता है कि कोई भी उससे उसकी फैमिली के बारे में सवाल नहीं करेगा, चलो चुपचाप बैठ जाओ सब लोग। अगले सीन में हम देखते हैं कि सब लोग बाहर एक डोल पर मैजिक से अटैक करके प्रैक्टिस कर रहे थे और वहां पर सिस्टिन का एकदम शानदार अटैक देखकर सब लोग काफी इम्प्रेस भी होते हैं। और अब रियल की बारी थी और सब लोगों को उससे काफी ज्यादा उम्मीद थी, क्योंकि उसी ने बोला था कि वो इंपीरियल आर्मी में शामिल होना चाहती है और इसके लिए तो उसको स्ट्रोंग होना मांगता है। लेकिन जब वो अपने इलेक्ट्रिक शॉक मैजिक से अटैक करती है तो वो तो काफी ज्यादा वीक होता है। ये देखकर ग्लेन उससे पूछता है कि क्या तुम ठीक हो, जिस पर रियल पूछती है कि क्या मैं सिर्फ इलेक्ट्रिक शॉक का ही इस्तेमाल कर सकती हूँ और कुछ नहीं। जिसके जवाब में ग्लेन कहता है कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन एक स्टूडेंट के लिए इतनी दूर से टारगेट को हिट करने का सिर्फ यही एक मैजिक है। हाँ, लेकिन अगर तुम चाहो तो दूसरे स्पेल का इस्तेमाल कर सकती हो, लेकिन मिलिट्री मैजिक को छोड़कर। अब ये सुनकर रियल अपना मैजिक स्टार्ट करती है और जमीन में से अपना खतरनाक स्वॉर्ड बाहर निकालकर उस डमी की तरफ फेंक देती है, जिससे उसके टुकड़े टुकड़े टोटे टोटे हो जाते हैं। और अब इतना खतरनाक अटैक देखने के बाद तो सभी क्लासमेट्स ना उससे डरने लग जाते हैं और कोई भी उसके पास ही नहीं जा रहा था। मगर तभी रूमिया और सिस्टिन उसके पास जाते हैं और उसे लंच के लिए इनवाइट करते हैं। फिर जब वो कैफेटेरिया में जाते हैं तो रियल की नजर एक स्वीट के ऊपर पड़ती है। उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि उसको वो पसंद है और इसीलिए रूमिया उसको देखकर पूछती है कि क्या तुम्हें ये चाहिए, जिस पर रियल हाँ में जवाब देती है। तो रूमिया ना उसे काफी सारी स्वीट्स दिला देती है। आगे हम देखते हैं कि रियल उन स्वीट्स को ना एकदम छोटी बच्ची की तरह खा रही होती है। रूमिया उससे कहती है कि ये स्वीट्स सिस्टिन को भी काफी पसंद है, जिस पर रियल सिस्टिन से कहती है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे साथ ये शेयर कर सकती हूँ। लेकिन सिस्टिन उसकी आंखों में साफ साफ देख सकती थी कि वो ना ये अकेले खाना चाहती थी, वो ना एक नंबर की एकल खुरी है और इसीलिए वो उसे मना कर देती है कि नहीं, मुझे नहीं खाना। और तो और वो तो उसके फेस पर लगे हुए खाने को भी साफ करती है एकदम प्यार से। तभी वहाँ पर दूसरे स्टूडेंट्स भी आ जाते हैं जो रियल को ऐसे छोटी बच्ची की तरह खाते हुए देखकर कहते हैं कि यकीन नहीं होता दोस्तों कि ये वही लड़की है जिसने कुछ देर पहले इतने खतरनाक वेपन को समन किया था। तो वहीं ग्लेन दूर से ये सब देखकर चैन की सांस लेता है कि चलो सब बढ़िया चल रहा है। और फिर वो सेलिका से कहता है कि रूमिया को प्रोटेक्ट करने के लिए रियल को भेजना, आखिर मिलिट्री के दिमाग में चल क्या रहा है। खैर जो भी चल रहा हो, मैं तो बस यही चाहता हूँ कि वो इस मौके का फायदा उठाए और सबके साथ मिलना जुलना सीख जाए। जिस पर सेलिका उससे कहती है कि क्या ये सिखाना भी टीचर का काम नहीं है, जिस पर ग्लेन कहता है कि हाँ तुम सही कह रही हो, काश हम जिस फील्ड ट्रिप पर जाने वाले हैं उस पर रियल को कुछ सीखने को मिले।
इसके बाद अगले सीन में सभी स्टूडेंट्स ट्रिप के लिए जा रहे होते हैं, लेकिन तभी कुछ लड़के कंप्लेन करते हुए कहते हैं कि काश हम किसी दूसरी जगह पर जा रहे होते। अब ग्लेन को उनको भी आने के लिए मनाना था, इसलिए वो कहता है, अबे बुड़बको, तुम लोगों को टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, जरा अपनी बंद पड़ी बुद्धि पर जोर डालो और सोचो कि अभी हम जिस एल्केमी रिसर्च लैब में जा रहे हैं वो कहाँ पर है। जिसके जवाब में एक लड़का कहता है कि हाँ वो एक फेमस बीच के पास में है। जिस पर ग्लेन कहता है कि अरे वही तो, अगर हम बीच में जाएंगे तो आराम से स्विमिंग कर सकेंगे और साथ ही में हमारी क्लास की सभी लड़कियां मस्त स्विमिंग सूट पहनेगी। बस लड़कों को क्या रहता है, उनको तो यही सुनना था। ये सुनने के बाद सारे के सारे स्टूडेंट्स बहुत खुश हो जाते हैं और अचानक से जाने के लिए मोटिवेटेड भी हो जाते हैं। इन सबको देखकर उधर लड़कियां कहती हैं कि इन लड़कों का कभी कुछ नहीं हो सकता। इसके बाद जब वो लोग एक जगह पर नीचे उतरते हैं तो वहाँ पर एक अजीब सा शॉपकीपर लड़कियों को कुछ बेच रहा होता है, जिस पर ग्लेन उससे कहता है कि तुम मेरे क्लास की लड़कियों को छेड़ना बंद करो, और इतना कहकर वो उन लड़कियों को वहाँ से भगा देता है, चलो निकलो यहाँ से। और फिर उनके जाने के बाद ग्लेन उस आदमी से कहता है कि अब बस करो यार, मुझे अच्छे से पता है कि तुम कौन हो, लेकिन अगर तुम यहाँ पर हो तो क्या रियल सिर्फ नजर भटकाने के लिए है। ये सुनकर वो आदमी अपना भेष बदल लेता है, जो कि और कोई नहीं बल्कि एल्बर्ट होता है। वो ग्लेन से कहता है कि तुमने सही कहा, असली गार्ड मैं हूँ और दूर से नजर रख रहा हूँ। तभी ग्लेन उससे कहता है कि हाँ मुझे लगा ही था, लेकिन अगर ऐसी बात है तो तुम यहाँ सबके सामने आकर मुझसे बात क्यों कर रहे हो। जिस पर एल्बर्ट कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ पर चेतावनी देने आया हूँ, रियल से संभल कर रहना, वो खतरनाक है। ये सुनकर ग्लेन कहता है कि रियल खतरनाक है, क्या मजाक कर रहे हो यार तुम। जिस पर एल्बर्ट कहता है कि तुम अच्छे से जानते हो कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो ग्लेन कहता है कि हाँ लेकिन वो सब पास्ट की बातें हैं यार। इसके बाद तो एल्बर्ट ये कहकर वहां से चला जाता है कि मेरा काम तो तुम्हें वार्निंग देने का था, जो कि मैंने कर दिया, आगे तुम्हारी इच्छा। अब इसके बाद अगले सीन में वो लोग बीच पर पहुंचते हैं, जहां पर ये वाला गाना चल रहा था, आज ब्लू है पानी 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 और दिन भी सानी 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 सानी, आ जाओ ऑन the beach यारा। <laughs> मजाक नहीं चल रहा था। बीच पर सारी लड़कियों ने स्विमिंग सूट पहना हुआ था और ये देखकर तो सभी लड़कों के मन में लड्डू फूटने लगते हैं। फिर आगे रूमिया, सिस्टिन और रियल ग्लेन के पास आते हैं। उन्हें देखकर ग्लेन रूमिया की तारीफ करते हुए कहता है कि तुम तो काफी क्यूट लग रही हो। वो सिस्टिन की भी तारीफ करता है, लेकिन तभी हम देखते हैं कि रियल थोड़ी नाराज हो जाती है क्योंकि ग्लेन ने उसको कोई कॉम्प्लीमेंट नहीं दिया था। ये बात तो गलत है ना यार ग्लेन, सब लड़कियों को कॉम्प्लीमेंट देना चाहिए। तेरे को पता ही है ना कि लड़कियों में जेलेसी कितनी ज्यादा होती है। फिर आगे सब लोग बीच पर वॉलीबॉल खेलने लगते हैं और देखते ही देखते शाम हो जाती है।
और फिर जब रात होती है तो हर anime की तरह यहाँ पर भी सारे लड़के मिलकर लड़कियों के रूम में झांकने का प्लान बना रहे थे। साथ ही में उन लोगों ने एक मैप भी बनाया होता है कि वो यहाँ से जाएंगे, फिर वहाँ से जाएंगे, फिर उधर से जाएंगे। लेकिन तभी पीछे से ग्लेन उन्हें पकड़ लेता है और उनसे उनका मैप छीन कर कहता है, अच्छा तो आप लोगों ने ये प्लान बनाया है, क्या पागल हो यार तुम लोग। अभी अगर मैं तुम्हारी जगह पर होता ना तो लड़कियों के रूम में जाने के लिए इससे भी बेहतर रास्ते का इस्तेमाल करता। खैर तुम बुड़बकों को कभी समझ नहीं आएगी। और हाँ, अभी मैं तुम लोगों का साथ नहीं देने वाला हूँ क्योंकि मैं एक टीचर हूँ और इसीलिए तुम सभी को रूल्स को मानना पड़ेगा। अब इतना सुनते ही सभी लड़के कहते हैं कि क्यों मानना पड़ेगा और वो ग्लेन पर अटैक करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अबे ये स्कूल है कि क्या है यार, मतलब अपने टीचर को समझते ही क्या है ये लोग। हमारे गुरुजी के सामने कुछ बोलते दिखे हम हमारे को कूट कूट के हमारे ढेके सुझा देते थे वो। अब स्टूडेंट्स फाइट के लिए तैयार थे तो ग्लेन भी उनके जवाब में पीछे नहीं हटता है और वहां पर फिर उनकी फाइट होने लगती है। और फिर तो क्या, ग्लेन बड़ी आसानी से सभी घन चक्करों की पोंगी बजा देता है। अरे मैं टीचर हूँ यार, ऐसे ही बड़ा नहीं हो गया, हर चीज देखी है मैंने, ध्यान रखना। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि ग्लेन ना रात के अंधेरे में समुद्र के पास बैठकर ड्रिंक कर रहा होता है। हम गाबिनी है बिनी है, हम गाबिनी है। और तभी वो देखता है कि रूमिया, सिस्टिन और रियल समुद्र के नजारे के मजे ले रहे होते हैं। वो दोनों रियल से पूछ रही होती है कि क्या तुम्हें ये सब देखकर बोरिंग लग रहा है, जिस पर रियल कहती है कि बिल्कुल भी नहीं, मैं इस नज़ारे को हमेशा के लिए देख सकती हूँ। आगे रोमिया और सिस्टिन उससे कहती हैं कि हमें काफी खुशी हुई कि तुम हमारी दोस्त बन गई। और बस इतना कहकर वो तीनों आपस में एकदम बच्चे की तरह एक दूसरे के ऊपर पानी उछालकर खेलने लगती हैं। वहीं ग्लेन ये सब दूर से देखकर कहता है कि जब रियल ऐसे खेल रही है तो एकदम मामूली लड़की की जैसी लग रही है। और इतना कहकर ग्लेन वहीं पर सो जाता है। फिर जब उसकी आंखें वापस खुलती हैं तो वो अपने रूम में वापस आने लगता है, पर तभी उसे वहां पर रियल मिलती है जो कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती थी। ये सुनकर ग्लेन कहता है कि देखो अभी काफी रात हो गई है, इसलिए चलो वापस चलते हैं। लेकिन तभी अचानक से रियल पीछे से कहती है कि तुम छोड़कर क्यों आए थे। ये सुनकर ग्लेन कहता है कि अब उस बात को डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है, मैं आज भी अचानक से इंपीरियल मेज कोप्स को छोड़ के आने के बारे में शर्मिंदा हूँ। जिस पर रियल कहती है लेकिन तुम्हारे बिना मुझे नहीं पता कि मैं किस चीज के लिए जी रही हूँ। यह सुनकर ग्लेन उससे कहता है कि अरे ऐसा कुछ भी नहीं है, देखो आज तुम रूमिया, सिस्टिन और बाकियों के साथ कितनी खुश थी और तुम चाहो तो एकेडमी में रियल स्टूडेंट बनकर रह सकती हो, इंपीरियल आर्मी को छोड़ दो। जिस पर रियल कहती है कि नहीं नहीं नहीं, मैं सिर्फ तुम्हारे लिए ही जीती हूँ। तो ग्लेन कहता है कि ग्रो अप यार, अब तुम्हें अपनी खुद की खुशी ढूंढनी चाहिए और तुम्हारे भैया भी यही चाहते थे। अब ये सुनकर तो रियल गुस्सा हो जाती है और कहती है कि मुझे ना तुम्हारी बात बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही है कि आखिर मैं क्या गलत कर रही हूँ, क्या मेरा तुम्हें प्रोटेक्ट करना गलत है, तुम मेरा साथ क्यों नहीं दे रहे हो।
रूमिया और सिस्टीन, उन्होंने ना तुम्हें मुझसे छीन लिया है, ये जरूर ना उनकी ही गलती है। ये सुनकर ग्लेन कहता है कि ये क्या तुम बात का बतंगड़ बना रही हो, लेकिन वो तो कुछ सुनती नहीं है और वहाँ से रोते हुए चली जाती है। इसके बाद अगले सीन में हम उसी लड़की को देखते हैं जो पिछले एपिसोड में एल्बर्ट और रियल से बचकर भाग गई थी और ये लोग ना कोई साजिश रच रहे थे। धूम ताना ना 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 धूम ताना ना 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 धूम ताना ना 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 धूम। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।